एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट ये है कि जो statistics for data science यानी कि A B C of statistics for data science की book बहुत जल्द आपके सामने आने वाली है। उसके मोस्टली चैप्टर्स मैंने लिख लिए हैं। आज और कल वाले जो लेक्चर्स मेरे रहते हैं उसमें लिखने वाले वो मैं लिख के वो book आपके हवाले करूँगा which will contain each and everything जो भी हमने अभी तक statistics के बारे में पढ़ा है। statistics क्यों ज़रूरी है data science के लिए, और वो एक टूल book होगी आप लोगों के लिए जो रोमन urdu के अंदर मैंने लिखी हुई है और इंशाल्लाह फ्री ऑफ कॉस्ट आपके लिए अवेलेबल होगी। बट फॉर श्योर अगर आप में से कोई चाहेगा उसकी पीडीएफ कॉपी लेना, then they can contact us and I will provide the PDF copy, लेकिन ऑनलाइन आपके लिए वर्जन टोटली फ्री में अवेलेबल होगा। अब बात यह है कि उस book के अंदर जो चीज़ें हमने कवर की हैं उस पर ना रहें आप, ठीक है। वो बिल्कुल इंट्रोडक्टरी बेसिक्स, वो इंटरमीडिएट book है जो data science के लिए, जो statistics सीख रहे हैं उनके लिए। But on the other side अगर आपके माइंड में स्टैटिस्टिकल कॉन्सेप्ट्स को और भी डिटेल में जाके समझने की ज़रूरत है, से फॉर एग्जांपल मल्टीवेरिएट एनालिसिस क्या होता है, बाईवेरिएट एनालिसिस क्या होता है, यूनिवेरिएट को और भी डिटेल में देखना है, then you need to read different books, जिनमें से एक book का नाम मैं आपको बता देता हूँ, practical statistics for data scientist. ये book जो है आपको ऑनलाइन मिल जाएगी, आप इसके ऊपर जाके उसको देख सकते हैं। हमारी book इंशाल्लाह आपको बहुत जल्द मिल जाएगी। अगला जो काम है हमारा, हम मशीन लर्निंग पे मूव करने वाले हैं और मशीन लर्निंग का जो पहला टॉपिक है वो डेटा प्री प्रोसेसिंग है और उसके ऊपर हम इंशाल्लाह साइकिट लर्न की लाइब्रेरी को पढ़ेंगे। इंशाल्लाह कल साढ़े नौ बजे हम स्टार्ट करने वाले हैं। अपना ख्याल रखें और इंशाल्लाह कल को मिलते हैं।